हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करेंगे स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के स्टॉक के बारे में। तो इसके बिजनेसेस के बारे में देखेंगे और इसके क्या प्राइस टारगेट नियर फ्यूचर में हो सकते हैं और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से कंपनी में क्या ग्रोथ अपॉर्चुनिटी दिखती है एंड क्या कंपनी बेसिकली काम करती है, इस सभी के बारे में इसी वीडियो में चर्चा करेंगे। तो कंपनी जो है ऑप्टिकल फाइबर बनाती है और ऑप्टिकल फाइबर बनाने में इंडिया की मार्केट लीडर कंपनी है। 45% मार्केट शेयर के साथ काम करती है ये कंपनी। और कंपनी का करंट प्राइस 216 है, जो कि इसके अराउंड 50 डेज मूविंग एवरेज के पास दिखता है, जो कि 50 डे मूविंग एवरेज 203 है। अगर कंपनी 203 अराउंड 200 टू 210 के बीच में आपको अवेलेबल होती है तो काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे आप इसको खरीद सकते हैं। तो आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी जो है it is the leader in Indian optical fibre and optical fibre cables market with a market share of 45%। तो एक मार्केट लीडर कंपनी है एंड ये अराउंड 8000 करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है। और इसकी खास बात आप देखोगे कि इसके पास अराउंड 10,700 करोड़ की ऑर्डर बुक है, जिसमें से अराउंड 5,500 करोड़ की जो ऑर्डर बुक है उसके डिलीवरेबल्स जो है एफ वाई ट्वेंटी टू तक देने हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात यहाँ से इसमें नज़र आती है कि जितने की कंपनी का मार्केट कैप है, आप देख सकते हैं कंपनी का मार्केट कैप है आठ हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़ और कंपनी की जो रीसेंट ऑर्डर बुक कंपनी के पास है ऑप्टिकल फाइबर से रिलेटेड वो है दस हज़ार सात सौ करोड़ की। और जो ऑप्टिकल फाइबर का बिजनेस है आने वाले टाइम में ग्रो करना ही है। तो बुक वैल्यू है कंपनी की 44 और डेट टू इक्विटी रेशियो है 1.28। तो इस कंपनी के ऊपर अराउंड 2000 करोड़ का डेट है, वो इसके अंदर थोड़ा इसके जो बैलेंस शीट है इसमें थोड़ी प्रॉब्लम नज़र आती है। बट इनका जो लेबर इंटेंसिव और लेबर इंटेंसिव प्लस इनका जो मशीनरीज से रिलेटेड लाइक ऑप्टिकल फाइबर से रिलेटेड काम है, तो इसकी वजह से इनको डेट लेना पड़ता है जिससे कि ये अपनी प्रोडक्ट को तैयार कर सके। प्रमोटर होल्डिंग इसकी 54.6% है। सेल्स ग्रोथ पिछले पाँच साल की देखेंगे तो 10.7% आती है। सेल्स ग्रोथ पिछले थ्री ईयर की देखेंगे 28% आती है, जो कि काफ़ी डिसेंट नंबर है। आर ओ सी स्टॉक का 19.4 है, अराउंड 20 के पास का आर ओ सी बहुत अच्छा होता है। आर ओ ई भी 25.9 है। ये थोड़ा ज़्यादा इस वजह से नज़र आ रहा है क्योंकि कंपनी के ऊपर डेट है, तो उस केस में अराउंड 20 से ऊपर का आर ओ ई अच्छा होता है, तो कंपनी 25.9 के काफ़ी अच्छे आर ओ ई पे हमें अवेलेबल है। तो इसके क्वार्टरली अगर रिजल्ट देखें तो इसने इस कंपनी ने अराउंड क्वार्टर के अंदर 1300 करोड़ की सेल की है और इसका कंपनी का 230 करोड़ का प्रॉफिट आता है, क्योंकि इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है जो पिछले चार क्वार्टर से थोड़ा कम देखने को मिला है, जो कि पहले 21-22% हुआ करता था, वो भी 17% है। इस वजह से कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा कम है। दिसंबर 29 2019 के अंदर 240 करोड़ का प्रॉफिट था, जबकि इसकी सेल्स उस टाइम कम थी।
तो ये डायरेक्टली ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की वजह से हुआ है। आगे अगर profit and loss statement company का देखा जाए तो आप एक और ख़ास बात इसमें देखेंगे कि कंपनी जो है वो सेल कर रही है अराउंड 5100 करोड़ की मार्च 2020 के अंदर, और कंपनी का मार्केट कैप कैप है 8000 करोड़। ये एक smallcap कंपनी है और काफ़ी अच्छा कर रही है। यही वो कंपनी है जो आने वाले टाइम में एज ए मल्टी बैगर आपको दिखाई देगी और as a mid cap list होगी, then as a large cap भी मूव हो सकती है। तो यहीं से आप इसमें स्मॉल स्मॉल क्वांटिटीज़ के अंदर बाइंग करके चल सकते हैं, जो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा दे सकती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वो अभी 17% आता है ट्रेलिंग 12 मंथ का, जो कि मार्च 20 के अंदर 21% का था। इसी वजह से इसके थोड़ा प्रॉफिट के अंदर भी हमें कम नज़र आता है प्रॉफिट। दूसरा इसका कम प्रॉफिट होने का रीज़न है जो इसका बोरोइंग्स है। तो बोरोइंग्स इसकी 2200 करोड़ है और आप अगर प्रॉफिट लॉस में देखेंगे तो एज ए इंटरेस्ट कंपनी ने पे किया है 209 करोड़ रुपए। 764 करोड़ के प्रॉफिट में से 209 करोड़ एज ए इंटरेस्ट कंपनी ने पे किया है जो इस पर डेट है। तो जब ये आने वाले टाइम में कंपनी डेट फ्री होगी, डेट फ्री होने की अपना डेट टू इक्विटी रेशियो कम करेगी, तो इसके प्रॉफिट में भी काफ़ा काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिलेगा और उसी प्रकार से शेयर भी काफ़ी आगे मूव करता हुआ आपको नज़र आएगा। कंपनी के बाकी फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं। पिछले वन ईयर के अगर सी ए जी आर रिटर्न देखें तो 171% के रिटर्न है। और बैलेंस शीट आप देख चुके हैं कंपनी के। smallcap कंपनी होते हुए भी आप इनको कंपनी का जो नेट कैश फ्लो है वो पिछले टू इयर्स से पॉजिटिव देखने को मिलेगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए। कंपनी ने काफ़ी अच्छे पॉजिटिव में रिटर्न दिए हैं। आर ओ सी आप देख सकते हैं, आर ओ सी कंपनी ने मार्च 2017 के बाद 20% से ऊपर की आर ओ सी मेंटेन की है, जो कि अगेन एक अच्छा है। डेटर डेज कंपनी के इंक्रीज हुए हैं, वो एक इसकी की रिस्क दिखती है। तो डेट के पर्सपेक्टिव से ये कंपनी उतनी अच्छी नहीं है, बट ओवरऑल अगर कंपनी देखे जाए तो ये काफ़ी अच्छी कंपनी है। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो 5.01 मंथ्स का है, तो ये एवरेज है, काफ़ी अच्छा भी नहीं बोल सकते क्योंकि इंडस्ट्री एवरेज अराउंड 4 है, तो इंडस्ट्री एवरेज से थोड़ा सा इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो इसका ज़्यादा है। और अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के पास अराउंड 54.59% शेयर है, एफ I I के पास 4.756% शेयर है, एंड डी I I के अंदर आप देखे देखोगे तो तमाम म्यूचुअल फंड्स हाउसेज जो इंडिया के हैं उन्होंने इसमें अपनी होल्डिंग्स ले रखी है, like Reliance, D S P and Life Insurance Corporation, Nippon, L N T. तो सभी म्यूचुअल फंड हाउसेज के अंदर इसकी होल्डिंग देखने को मिलेगी। और पब्लिक के पास 33.57% का स्टेक है और अगर इससे रिलेटेड आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स screener dot com से आप इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट को एक्सेस कर सकते हैं और डिटेल में इसकी स्टडी कर सकते हैं, जिससे आपको इसमें इन्वेस्ट करने से पहले आपके पास कुछ और अच्छे पॉइंट्स होंगे। क्योंकि हो सकता है मैं अपने एनालिसिस में गलत हूँ, तो आपको एक डिटेल एनालिसिस इस पर करना चाहिए before investing in this particular stock. Thank you for watching this video. और एक और बात, अगर अभी तक आप इस वीडियो में बने हो तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके future multibagger and mid cap multibagger playlist को ज़रूर एक्सेस करें और उसमें अराउंड मैंने 15 टू 20 कंपनीज़ का एनालिसिस किया है, वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो again thank you for watching this video और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।